मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूँ यह जो सुबह का थूप होता है इसकी medicinal value बहुत है माने इसकी दबा के गुण बहुत है जैसे मैं आपको दोचार जारा हूं आपकी आखों के निचे काला-काला हो जा आक सरकिता को दोड़ाओ-, पैरमे कहीं चोट लग जाए हाथ में कहीं चोट लग जाए सुबह का थूप उस चोट पर लगा हाथ पैर में बच्चों के फोड़े फुंसी हो जाए सुवे का थूख लगा तो फोड़े फुंसी ठीक हो जाए मैंने देखा जले हुए का दाग सुवे के थूख से आप मिटा सकते एक़ी ताकत इसा आँखों पे चश्मा चड़ा हुआ है सुवे का थूख आँख में लगाओ काजल की तरह से चश्मा उतर जाए इतनी जोज़दार हो आपके शरीर में कैसे भी दाग धब्बे हो सुवे का थूख उसके लगाना शुरू कर दो सब दाग धब्बे मिट जाए और आप करके देख लो सुवे का थूख पूरे चेहरे के लगाओ चेहरे का रंग लगाता और निखरता जाए जो काम फेर अलवली नहीं कर सकती वो सुवे का थूख कारंटी से करता है करके देखे हो मैंने किया बहुत लोगों को बताए और मैंने तो इतनी एक्सपरिमेंट किये हैं एक बहुत खराब रोग होता है जिसको गैंगरीन कहते हैं ये डाइबिटीज के लोगों में कहीं भ के मरीजों को गेंगरीट पर सुबह का थूख लगवाया वो अंग सड़ गया था फिर ठीक हो गया और थूख उसी का था जिसको डाइबिटीज और किसी का नहीं मनें इतनी क्वालिटी वाली चीज है और हम इसको फोकट में थूखते रहते हैं इतनी कीमती चीज है अमेरिका में यह जो थूख होता है न यह बिखता है यह जो शैंक्वू का शैशे होता है न वैसे अमेरिका में थूख का शैशे होता है और वो बिखता है दस मिली ग्राम का शैशे दस हजार रुप है आप बोलोगे जी कौन खरीदता है जो लोगों को कैंसर हो जाता है और कैंसर की चौथी अवस्था जब आती है तो मुँमे थूप बनना बन दोता है सबसे पहले तो जब कैंसर हुआ चौथी अवस्था ही मुँमे थूप बनना बन तो ऐसे व्यक्तियों को थूप खरीद कर मुह में डालना पड़ता है ताकि कुछ खा सके तो वो मरीज उसको खरीदते हैं दस हजार रुपए का शैशे आता है अब आप सोचो कि जो शैशे दस हजार रुपए का आता है वो शैशे हम के ली ग्राम का दसदार में अमेरिका में खरीबते और यहां ठोकट में थूपते हैं सुभई सुभई तो यह ठोकट की चीज नहीं इसको थूपो मत इसको पीओ पीने का तरीका उठते ही पानी पीलो सब अंदर चला जाएगा और दो फाइदे होगे इसके को साफ करेगा बड़ी आख की सफाई होगी तो टाइलेट में जाएंगे दो तीन मिनट में फ्रेश होके बाहर आजाएगे और जो लोग सुभई सुभई फ्रेश हो जाते हैं उनकी जिन्दगी फ्रेश रहते इसलिए उठते ही पानी पीना कितना तीन किलास हों से छोटे बच्चों को एक किलास बड़े लोगों को तीन दे पीने का तरीका सिप सिप करके जब भी पानी पीएंगे सिप सिप पीएंगे में पीएंगे किलाएंगे